Hello friend, this is Paritosh और आप देख रहे हैं आई स्पीक अबाउट मनी। आज इस वीडियो में Step by Step Process के साथ में आ, हम अपने लिए stocks फिल्टर करेंगे, फंडामेंटली stocks फिल्टर करेंगे, साथ में इसको टेक्निकल एनालिसिस के साथ में भी देखेंगे, यानी टेक्निकल एनालिसिस में हम एल्गोरिथम यूज करेंगे। तो वो Step by Step Process बताने वाला हूं मैं आपको कि पहले फंडामेंटली कैसे stocks फिल्टर करोगे, फिर उसको टेक्निकली कैसे stocks फिल्टर करोगे। यानी अगर मेरे पास आज पैसा है इन्वेस्ट करने के लिए और मेरा व्यू लॉन्ग टर्म व्यू है, मतलब लाइक मैं तीन चार साल पाँच साल के लिए होल्ड कर सकता हूँ, और हमें मालूम है कि मार्केट इस समय काफ़ी गिरा है, तो अगर मुझे खरीदारी करनी है, stocks खरीदने हैं, कुछ अच्छे stocks खरीदने, तो ये परफेक्ट टाइम है stocks खरीदने का, क्योंकि अभी काफ़ी अच्छे वैल्यूएशंस पे आपको stocks मिलेंगे। तो वही सारी प्रोसेस मैं Step by Step आपको बताने वाला हूँ स्क्रीन पे। तो अब स्क्रीन पे चलते हैं और फटाफट इस स्टेप प्रोसेस को फॉलो करते हैं, समझते हैं। और जो भी लिस्ट निकलेंगी वो लिस्ट मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, सो that आप उसको एक बार अपनी तरफ से वॉच लिस्ट क्रिएट कीजिए एंड then उसको स्टडी कीजिए। तो सबसे पहले मैं टिकर टेप पे हूँ। देखो काफ़ी सारी वेबसाइट्स है हालांकि अवेलेबल जहाँ पे आप फंडामेंटली और टेक्निकली फिल्टर कर सकते हो, लेकिन क्योंकि मैं टिकर टेप का सब्सक्रिप्शन मेरे पास है तो मैं टिकर टेप के थ्रू कर रहा हूँ। तो सबसे पहले हमारा क्या काम है कि आ, हमें कौन से स्टॉक यूनिवर्स में अपने stocks फिल्टर करने हैं। तो अभी हम निफ्टी 500 में करेंगे, यानी शुरू की जो टॉप 500 कंपनीज है वहां से stocks फिल्टर करेंगे। सेक्टर का हम कोई यहाँ पे कंडीशन नहीं दे रहे, मार्केट कैप भी की भी कोई कंडीशन नहीं दे रहे। हालांकि मैं मार्केट कैप का एक कंडीशन देना चाहूंगा कि कम से कम 500 करोड़ के करीब की कंपनी हो, उससे ऊपर की जितनी भी कंपनी हो वो सब। तो हमने एक फिल्टर लगा लिया, तो तकरीबन जो हमारे पास रिजल्ट आ गया अभी 501 रिजल्ट्स है। 500 करोड़ से ऊपर का मार्केट कैप होना चाहिए। एंड उसके बाद हम अभी एडिशनल फिल्टर लगा रहे हैं। एडिशनल फिल्टर में देखो हम काफ़ी सारी चीज़ें आती है, तो एडिशनल फिल्टर में जैसे आ, सबसे पहले जो फाइनेंशियल रेशो उसमें देखोगे तो देखो अभी हमें मालूम है कि इंटरेस्ट रेट्स बढ़ रहे हैं, तो मैं ऐसी कंपनी में अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहूँगा जो कि जिसपे लीवरेज कम हो, डेट कम हो, इंटरेस्ट कम पे करना पड़े, क्योंकि मार्जिन इफेक्ट होगा। तो डेट टू इक्विटी रेशो हमने कर लिया। उसके बाद हमारे पास ऑप्शन आता है, यहाँ पे कोई दूसरा ऑप्शन है नहीं। प्रॉफिटेबिलिटी में जाएंगे, प्रॉफिटेबिलिटी में हम देखेंगे five year average return on equity, ठीक है। इसके कैसे कैसे फिल्टर करेंगे वो अभी हम बताएंगे, अभी देखेंगे हम। फाइव ईयर, उसके बाद रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। अच्छा, इसमें तो कई बार वीडियो बना चुका है, काफ़ी लोगों से सुना भी होगा, आप थोड़ा सा गूगल भी कर सकते हो कि एक्चुअल में होता क्या है return on equity, return on capital क्या होता है। तो वो सब चीज़ों पे मैं इतना नहीं ध्यान दे रहा हूँ अभी। Five year average net profit margin, यानी कंपनी का जो नेट प्रॉफिट मार्जिन है, नेट प्रॉफिट है, वो बढ़ता भी रहना चाहिए, इंक्रीमेंटल होना चाहिए, तो एवरेज नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ होना चाहिए। तीन चीज़ें फिल्टर करी है। अब यहाँ पे हमारी आ चुकी है डेट टू इक्विटी रेशो में हमें क्या करना है, हमें कम से कम डेट इक्विटी रेशो चाहिए। तो मैं मान के चल रहा है क्योंकि परसेंटेज टर्म्स में होती है, तो दो टर्म्स टू से जीरो से टू परसेंट रखते हैं, इवन इनफैक्ट तीन परसेंट भी रख सकते हैं।
ये फिल्टर कर लिया हमने, तो अभी हमारे पास तकरीबन 107 रिजल्ट्स है, यानी शुरू की 500 कंपनीज में जिसका debt to equity ratio is less than 3, ऐसी सिर्फ 107 कंपनीज हैं। आ, उसके बाद 5 year average return on capital employed, इसमें हमें करना है 15% से ऊपर, मतलब हम चाहेंगे कि लास्ट 5 सालों का रिटर्न ऑन इक्विटी 15% से ऊपर हो, ठीक है। इसको फिल्टर कर लेंगे तो तकरीबन हमारे पास अभी 67 रिजल्ट्स हैं। तो ये stocks फिल्टर कर रहा हूँ, फंडामेंटली stocks फिल्टर कर रहा हूँ। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड में भी हम तकरीबन दस, दस या 12% कर सकते हैं। देखो आप अपने हिसाब से भी चॉइस कर सकते हो, वैसे से ऐड फिल्टर कर लेंगे हम यहाँ पे, तो तकरीबन 64 रिजल्ट्स आ गए। अभी अभी आ गया 5 year average net profit margin. देखो नेट प्रॉफिट मार्जिन की बिजनेस जितना भी प्रॉफिट कमा रहा है, ग्रोस के बाद सब कुछ माइनस करने के बाद जो नेट प्रॉफिट मार्जिन है, बिजनेस का बिजनेस मार्जिन है, हम ये चाहेंगे कि वो business margin consistently from the last 5 years consistently बढ़ रहा हो। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि नेट मार्जिन काफ़ी कम होता है कंपनीज का, तो आप ज़्यादा एक्सपेक्ट मत, नंबर मत डालो, मान के चलते हैं कि चलो 10% से ऊपर है, तो तकरीबन हमारे पास अभी 48 रिजल्ट्स हैं। मतलब अभी हमारे पास अगर ऐसा देखा जाए कि, अ, जो कंपनियां जो हमारे इस फिल्टर्स में, इस फंडामेंटल जो फिल्टर हमने मारे हैं, क्या मारे हैं, निफ्टी 500 कंपनीज, साथ ही में हमने देखा है डेट टू इक्विटी रेशो यानी 3% से कम डेट टू इक्विटी रेशो है, 5 year average return on equity कितना है, 15% से ज़्यादा है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 12% से ज़्यादा है, 5 year average net profit margin 10% से ज़्यादा है। Consistently these companies are making a profit. इसी के साथ में एक फिल्टर और मारेंगे, वो टेक्निकल फिल्टर हो सकता है। हम देखेंगे कि वो कंपनियां जो 52 वीक हाई के पास में हैं, ज़्यादा दूर ना हो, तो इसके लिए भी हम फिल्टर कर सकते हैं। Like these are companies that are, uh, near by their 52 week high, तो कितना मान के चल सकते हैं, 0 से 10% करते हैं, मतलब अपने 52 वीक हाई से 10% अवे है, नियर 52 वीक हाई कर लीजिए आप इसको। या तो अभी देखो कोई कंपनी ऐसी आई नहीं है एक्चुअली जो 10, क्योंकि मार्केट काफी वीक है ना। तो देखो अभी अगर इस हिसाब से देखें, जितने भी सारे फिल्टर्स लगाए और उसमें हमने अगर ये कंपनी देखनी है जो वो stocks जो 52 वीक हाई के पास में है, इन शुरू की टॉप 500 कंपनी में तो सिर्फ एक ही नाम आता है, वो नाम क्या है, आईटीसी लिमिटेड। फंडामेंटल्स अच्छे हैं कंपनी के और ये स्टॉक बेसिकली 52 वीक हाई के पास में है, तो एक फंडामेंटल में तो ये समझ में आ गया, चलो आईटीसी। अब इसको थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं क्योंकि रिजल्ट्स हमारे काफी कंपेरेटिवली कम हो गए। एक, अ, अगर 0 से 15 करते हैं तो आईटीसी है, आयकर मोटर्स है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड है। तो आप देख रहे हैं कि किस तरीके से फंडामेंटल्स फिल्टर कर रहे हैं हम। अब हम इसको नंबर को और बढ़ा लेते हैं, क्योंकि इसकी वजह से काफी सारे stocks फिल्टर हो गए। अभी हमने ये देखा है कि वो कंपनियां देखो जो हमने फंडामेंटल चेक करे, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखा है, रिटर्न ऑन इक्विटी देखा है, साथ में नेट प्रॉफिट मार्जिन देखा है, और वो स्टॉक जो 52 वीक हाई के पास में है। हालांकि हमने ये जो फिल्टरेशन है इसमें हमने 40 कर दिया तो इसका कोई मायने नहीं रखता 52 वीक हाई वाला, क्योंकि अभी मार्केट stock market काफ़ी वीक है। लेकिन अभी भी अगर देखेंगे जो इन शुरू की टॉप 500 कंपनी में जो 52 वीक हाई के पास में है वो कौन सा स्टॉक है, आईटीसी। उसके अलावा 4-5 नाम और निकले थे जो 10% की रेंज में है, वो कौन से stocks है, उनमें नाम आता है आपका हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, उसके बाद आपका हो गया आईटीसी, उसके बाद हो गया आयकर मोटर्स, एक दो नाम हो रहे हैं, दोबारा मैं दिखाना चाहूंगा आपको। 10 में तो आ गया हमारा ये आपका आईटीसी, आईटीसी, आयकर मोटर्स, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स और भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड। तो ये 0 से 15% की रेंज में है जो 52 वीक हाई के पास में है। अब मैंने इसको है ना फाइल को एक्सपोर्ट कर सकते हैं हम हम इसके बाद हम डायरेक्टली टेक्निकल एनालिसिस करेंगे। अभी तकरीबन 26 नाम है हमारे पास, 26 में से हम देखेंगे शुरू की 4-5 कंपनियां जहां मैं इस समय अगर मुझे मेरे पास पैसा है तो मैं डालना चाहूं तो मैं डाल सकता हूं। अच्छा ओके, तो अभी मेरे पास जो टिकर आया है मुझे टिकर चाहिए। अभी टिकर को मैं क्या करूंगा, what I do, मैं ना एक फिल्टर बना लूंगा, एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट बना रहा हूं क्योंकि हम इसको अभी एल्गोरिथम में देखेंगे। मैं आपको step by step process बता रहा हूं कि आप किस तरीके से अपने लिए बेस्ट स्टॉक सेलेक्ट कर सकते हो इस समय, इस आ, आ, गिरते हुए मार्केट में अगर आपको अपने पास अपने stocks इन्वेस्ट करने के लिए आपको ढूंढने हैं तो ये किस तरीके से आप ढूंढ सकते हो। तो हमने फाइल सेव कर दी है, तकरीबन जो 26 नाम है इसको नाम दे देते हैं कुछ निफ्टी 500, चलो खैर ओके। तो अभी हमारे पास क्या ऑप्शन है, अभी हम जाएंगे अपने स्कैनिंग वन में, ठीक है। ये खास तौर से जो मेरे साथ जुड़े हुए लोग हैं Passive Income Club Community में जो Algorithm Trading कर रहे हैं उन लोगों को तो ये पूरा आइडिया होगा ही, लेकिन आप लोगों को तो मैं स्कैन करके ही दिखा रहा हूँ। तो इसमें हमारे पास निफ्टी, तो ये लिस्ट हमारे पास आ गई। 2-3 मिनट लगेंगे इस लिस्ट को पॉपुलेट होने में। सो, अभी हमारी पूरी की जो भी लिस्ट हमने अभी फंडामेंटली यहाँ पे फिल्टर करी थी वो हमारी पॉपुलेट हो गई है इसमें। अब हम इस पर टेक्निकल एनालिसिस करेंगे। टेक्निकल एनालिसिस के लिए हमेशा से मैं नॉर्मली वो stocks प्रेफर करूंगा जो फंडामेंटली भी फिट हो, साथ में कंसिस्टेंटली अल्फा भी जनरेट करो, यानी निफ्टी 50 को मार्केट को कंसिस्टेंटली बीट भी कर रहे हो, अब वॉलेटिलिटी कम हो, प्लस as per the Nifty fifty, क्योंकि मार्केट का बैरोमीटर निफ्टी फिफ्टी है तो निफ्टी फिफ्टी को भी कंसिस्टेंटली बीट कर रहे हो। तो इसके लिए ऑलरेडी मैंने ऑलरेडी जो एल्गोरिथम बनाया हुआ है, जो नॉर्मली मैं अपने Passive Income Club Community में डिस्कस करता हूँ, उसी को just we will run it. तो अभी हम उस पर रन करेंगे यहाँ पे एनालिसिस में जाके, और जो हमारी लिस्ट ऑलरेडी तैयार है उसमें हमें तकरीबन 26 Stocks जो हमारे फिल्टर हुए हैं और हम इसमें एक्सप्लोर करेंगे। तो अभी उस हिसाब से अभी हमारे पास बीटा वैल्यू, अल्फा वैल्यू और आरएसएल तीनों चीज़ें आ चुकी हैं 26 Stocks की जो फंडामेंटली फिट है। और मुझे यहाँ पे देखना है जिसका सबसे ज़्यादा आरएसएल है, वॉलेटिलिटी कम है और अल्फा भी ज़्यादा है। तो इसमें एक नाम है जो अभी जो आ रहा है वो है आपका भारत डायनेमिक्स लिमिटेड। हालांकि आज भारत डायनेमिक्स लिमिटेड काफ़ी गिरा है, लेकिन फिर भी अगर फंडामेंटली देखा जाए, टेक्निकली देखा जाए तो वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अच्छा, ये मैंने जो फिल्टर लगाया हुआ है ना, ये 26 वीक के हिसाब से लगाया हुआ है, ठीक है। तो मैं वीकली बेसिस पे यहाँ पे स्टडी कर रहा हूँ, लाइक 26 वीक के हिसाब से मैं यहाँ पे इसको स्टडी कर रहा हूँ। तो उस हिसाब से आरएसएल वैल्यू सबसे ज़्यादा है भारत डायनेमिक्स लिमिटेड की, अल्फा है 3.34, अब वॉलेटिलिटी ज़्यादा है 1.47। उसके बाद नाम आता है आपका HAL, Hindustan aeronautics limited, जिसका आरएसएल है 1.24 और अल्फा पॉजिटिव होना चाहिए, it should be above than 1, 1.74। अब volatility it should be less than 1, तो 0.85। तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड भी एक अच्छा Stocks है। उसके बाद आता है आपका आईटीसी, आईटीसी में 1.18 और अल्फा है आपका 1.03 और बीटा है 0.65। फिर आता है आपका आपका बीईएल, फिर Eicher Motors, Bajaj Auto, Bayer Crop, Hindustan Unilever, CRISIL. ये हालांकि ये ऐसे के ऐसे लिस्ट मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, लेकिन मैंने यहाँ पे आपको जस्ट ये बताया कि अगर आपको फंडामेंटली फिल्टर करना है और टेक्निकली फिल्टर करना है तो किस तरीके से कर सकते हो, मैनुअली भी, और अगर आपको एल्गोरिथम करना है तो उस तरीके से किस तरीके से कर सकते हो। ये लिस्ट ऐसे के ऐसे मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मुझे ऐसा लगता है, देखो ये मेरा मानना है या मेरा एनालिसिस है, मैंने आपको अपने एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें समझाई है। मुझे लगता है कि अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए 3-4 साल के लिए होल्ड करना चाहते हो तो ये Stocks है जो आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न्स कमा के दे सकते हैं। Consistently they are beating the market, consistently they are doing a very good if you will compare with the Nifty 50 in the last 55 days, in the last 26 week. Plus fundamentally जो फंडामेंटल फैक्टर्स हमने जो पैरामीटर्स लगाए उसके बेसिस पे भी ये Stocks फिल्टर हुए हैं, और टेक्निकली भी देखा जाए तो ये Stocks फिल्टर हुए। तो ये पूरा का पूरा लिस्ट मैं ऐसे के ऐसे दे दूंगा, आपके स्टडी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। तो आज वीडियो बनाने का ऑब्जेक्टिव यही था, क्योंकि I tried कि मैं हर वीक में कम से कम या 10 से 12 दिन में कुछ इस तरीके की Stocks की लिस्ट या कुछ फंडामेंटली Stocks, कुछ टेक्निकली Stocks की जो लिस्ट है जो आपके पोर्टफोलियो के लिए हो सकते हैं, अच्छे हो सकते हैं, आप अपनी वॉच लिस्ट में डाल सकते हो, उसके लिए एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा। तो आज के लिए इतना ही था। I hope इस वीडियो से काफ़ी हद तक आपको मदद मिलेगी, इस एक्सेल सीट से आपको काफ़ी मदद मिलेगी जो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ आप लोगों को लिए। और अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो Passive Income Club Community, जहाँ पे हम एल्गोरिथम सिखा रहे हैं किस तरीके से कोडिंग करोगे, किस तरीके से कोड्स बनाओगे, किस तरीके से आप ये अपने लिए स्टॉक सेलेक्ट करोगे टेक्निकली, वो सीखना चाहते हो तो लिंक भी इसका भी डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो फिर आज के लिए इतना ही था। आई होप इस वीडियो से काफी मदद मिलेगी। लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना। हम इस तरीके से personal finance, investment, stock market और इकोनॉमिक्स पे काफी सारी वीडियोस बनाते हैं इस चैनल पे। फिर मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।